यह कहानी है एक रोड ट्रीप की जिसमें मैं, मेरी वाइप, मेरे दोस्त माहित और उसके वाइप चारों मिलकर हम जा रहे हैं मेघालया यहाँ की खुपसूरत लेंस्केप, छोटे वरे ज़रने और पूरानी गुफाओं के लिए मेघालया तो फेमस है ही एक और चीज के लिए मेघालया बेहर फेमस है, यहाँ की बारिश पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश होनी वाली जगा चेराकुंजी मेघालया में ही है तो यही सब चीज एक्सपेरियन्स करने हम अपनी सफर की शुरुवात करते हैं धूगरी से जब चलते हम पहुत चुके है नौया हाट में तो यह हम लोगों केला वाटर ब्रेक है तो देखते अभी कितना किलोमेटर होगा दुबरी से किलोमेटर पहुचा आप चुके है और उसको आने के लिए थोड़ा सा रस्ते में ट्राफिक था तो एक गंड़ा लग गया है तो फोर्टी मिनिस लगा है अप्रोक्स और यह देखिए यह इन दोनों के लिए है आमला और बाकी देखते हैं अभी जाते सामने जादा दून नहीं है अभी बिलेशी बड़ा हमको मिलेगा सामने उसके बाद शायद रस्ता थी होगा तो हम जल्दी कौन जाएगे छोटी छोटी राहे मिलके कहीं दूर दूर मन्जिल पर जाएगी कभी चाओ चाओ कहीं दूप सताएगी लंबे लंबे दूरे बे युही चलते चलते कम होती जाएगी कभी चाओ चाओ कहीं दूप सताएगी सफर अंजानास है रस्ता बेगानास है हर मोड मोड पे कुछ नयासा है सफर अंजानास है कि अधिन पर फिश्ट निया सा है अर्मोड मूड पे कुछ नया सा है हर प्रपे कुछ नया सा है मूरी ची आप है अम लोग मतलब भूपी से निगलेते सारे 9 बजे अभी ताइम हो रहा है आंपर देख तेक तुर दो बज रहा है तो पाँच या सारे पास गंड़े में हम लोग 200 किले मेंटर के बर करके आभी पहुंच चोगे राजापरा में राजापरा में जो यह उटल मोरीची का है यह काफी पोपुलर है और माहित पहले से बूल रहा है कि मोरीची का में चमिंगता है तो आभी हाँ पेटे हुए खान है और एक सब्जी है बस इतना ही मिलेगा अभी आने में वाशालाब भी दे चुगा है यह है यह जो चैज्टी है यह जो दिखाओ तो आप अगर यहां पर आते हो ना तो आप अगर सब्जी नहीं भी लेते हो तो यह आपको कॉंप्लिमेंट से मिलता है यह एक आचार है ज अगरा लेते हो रोटी बगरा अगर आपको सब्सी नहीं भी लेना है तो यू कन ट्राइब यह कॉंप्लिमेंट प्रिया आपको खाना बहुत बरिया था और प्राइस इतना मिनिमाल है मैं मतलब एक्सपेक्टी नहीं कर रहा था चार जन खाना खाया भी 400 का वील वाम लोग सब्सक्राइब आपको मतलब अलग फिल होगा क्योंकि वोईस लाउड हो चुके हम लोगा और अवास भी नहीं था अभी खाना मतलब भर चुका है तो आवास भी मतलब हरा भरा ही मिलेगा आप लोग को मतलब सुनने के लिए अनर्जी चार्ज्ट हो चुका है अभी सब्सक्राइब कर चुके और अभी पहुंचने वाले जोड़ावाट में मेरा गोप्रो जे वह बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम दे रहा है तब इसलिए जो यह मुबाइल से शूट करना पर रहे है अभी तोरह कर लिजिए का क्योंकि मुबाइल इसमें मतलब माइक लगान उचे उचे पहाड़ों पे जाके इस दिल की ख्वाहिशें युगन गुनाएंगी कहीं छाओं छाओं कहीं दूप सताएगी लंबी लंबी दूरी भी है युही चलते चलते कम होती जाएगी कभी छाओं छाओं कहीं दूप सताएगी सफर अंजाना सा है रस्ता बेगाना सा है अर मोड मोड पे कुछ नया सा है सफर अंजाना सा है रस्ता बेगाना सा है अर्मोड मूड पे कुछ नहासा है, अर्मोड मूड पे कुछ नहासा है अब टाइम हो रहे है फ़ाइब फ्रटिफाइफ मचल्ग आपनार पहुंच मंचल्ग शिलों मुकुप है रहो है। मतलब water break एके लेते, coldings बगारा कुछ पीते है यहापे, बहुत देर से मतलब अभी तक रुका नहीं गुवाटी में, पहले तो प्लान तक गुवाटी में भी रुखने का, मतलब भापे थोरे देर मतलब वेटकन रेस्ट लेने का, बो हुआ नहीं तो आभी यहाँ पे रुके पीछे लेके आभी आगे हम लोग पी रहे हैं चाय क्या मस्त फिलिंग है इतने दिनों बाहर पाहारों में मतलब आप चाय ब्रेक कंप्लेट हो चुका है, अभी यहाँ पर पास दस मिनिट का एक रेस्ट लिया यहाँ पर अभी टाइम हो रहे है शीक्स और हम यहां से निकल अभी यहां से जो आप देख से तो ट्राफिक कितना भायां करें बाइसे बहात कितना लंब ट्राफिक है बहुत लग जाएगा यहां से और अठरा किलोमेटर जैसे कुछ है शीलों लेकिन अभी एक टेर गंटा दिखा रहे है गुगल मेप पहुन चुके शीलों में आप द एक देर गंटा हम लोग का मतलब ट्राफिक में ही चला गाया बाकि अब देख सेकतो हम लोग एंटर कट चुके है अभी शीलोंग सीटी के अंदर यह शीलोंग सीटी का व्यू बाइस आप क्या मास्ट लग रहा है होटल अभी यहां से जो हम लोग का होटल है वो 1.2 किलोमे हम लोग मतलब रूम के अंदर है जो चेक-इन बागरा सब कुछ हो चुका है यह कुछ इस तरह का रूम हम लोगों का तो रूम छोटा सा है कोजी टाइप का है लेकिन रूम अच्छा है तो बाहर जाएंगे और बहार पर मतलब डीनर करेंगे तब यह टाइम हो रहा है अभ तो नो बचे के असपार बंद हो जाता है तो फटा फटे जाते वह वाकिंग डिस्टेंस पर यह दस से पंदरा मिंट का इससे कुछ लगेगा तो चलिए जाते और वहाँ पे डिनर करते उसके बाद इस ब्लोग करते जाके एक बाए पुलीस बाजर के जो माहोल है वह भी द पने ज़ाले प्रकी डेल चल रहा है शिलोंग की गलीओं शेयर से यहांसे आगे जाएंके अभी टााइम होगा है त्री आट और हम लोग जाने वाले सीना वाली जीवारे स्ट्ययंट में बहाँ पर प्यूर बहें मिलता है तो शिलोंग में आके जिन लोगों को मतलब भाये तो आप नोट कर सकते हो जीवा रेस्टुएंट एक है वो प्यूर्ली बैज रेस्टुएंट है तो अब हम लोग भी वहीर पे जा रहे है तो यह देख सकते हो आप यह है तूलिक बजार का नजारा शीलों में यह आप देखे हैं आई लाप शीलों का जोग्ड़ का तो हम रख पहुण पहुण जो है जिवा रेस्टुएंट नजाओ सूली है तो हम लोग पिए नोग सेटाइट अधुण्नी तो आभी नोगी ने गयाओ अब हो आपकानी लागाने वह दोको दाने लोग कोने लिए तो आपन्स कुने लागा, आटी को आपके हैंस प्र मार प्रच्टाने किने यहां से 1.5 तेलिविडिया स्पास एता है कुछे तो सब्सक्रेट में आपकी मुझे आइड़े प्रच्टाने किने आपकी मुझे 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